बाबा साहब ने कहा था कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है जिसे जो जितना पिएगा वो उतना ही दहाड़ेगा। यह एक चीज यहां लिखी है ambedkar jayanti पर आज, मुझे वह धर्म पसंद है जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व सिखाता है। एक समुदाय की प्रगति को उस डिग्री से मापता है जो महिलाओं ने हासिल की है। धर्म मनुष्य के लिए न है कि मनुष्य धर्म के लिए। धर्म जो है वो मनुष्य के लिए है, न कि मनुष्य धर्म के लिए। महिलाओं को शिक्षा के लिए बढ़ावा दिया और दलितों का मसीहा उनके उत्थान के लिए कार्य किया, वह सारी बातें आज हम पढ़। हाँ, तो सभी साथी जुड़ चुके हैं। पहला प्रश्न आप लोगों के सामने है। राम राम ममता जी, विजय लक्ष्मी जी, सभी रिंकू जी, सभी को राम राम। अब देखो बात करते हैं, यहां प्रश्न है भीमराव अंबेडकर का जन्म कब वह कहां हुआ था। पहले इनका नाम भीमराव अंबेडकर कैसे रखा गया, बाबा साहब कब रखा गया, सारी बात पढ़ेंगे। पिता का नाम रामजी सकपाल, माता भीमाबाई। क्या नाम था? भीमाबाई। ये तो कौन थे? पिता, और ये माता। जन्म आपको पता है 14 अप्रैल के दिन है, तो सन आपको पता होना चाहिए कौन सा था, अठारह सौ इक्यानवे, तिरानवे, नब्बे। इनके जन्म के 5 वर्ष बाद ही इनकी माता का निधन हो जाता है। कुल 14 पुत्र थे, सबसे लाडले थे, सबसे छोटे थे, सबका 2 नंबर ऑप्शन आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को महू में हुआ। महू कहां पर है? महू मध्य प्रदेश से। डॉक्टर बाबा साहब जो भीमराव अंबेडकर है, ये कहां के रहने वाले थे, हमें पता होना चाहिए इनके बारे में। देखो, इनका जन्म जिस वर्ण में हुआ वह था महार। कैसा था? महार। हम पढ़ते हैं महाराष्ट्र। क्या पढ़ते हैं? महाराष्ट्र। कहते हैं महारों का जो राष्ट्र, किसका राष्ट्र है? महारों का राष्ट्र, वो क्या हुआ? महाराष्ट्र। इनके दादाजी जिनका नाम था मालोजी सकपाल। क्या नाम था? मालोजी सकपाल, इनके दादा थे। और महाराष्ट्र में रत्नागिरी, वहां पर एक अंबा वाडेकर ऐसे करके गांव भी आता है, वहां ये रहते थे। वहां से आए महू मध्य प्रदेश में। कहां पर आगे? एमपी में आगे। यहां पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में इनके जो पूर्वज थे वो कार्यरत थे। इनके पिताजी जो है वह सूबेदार थे। क्या थे? सूबेदार। महू कैंट में ही। किस कैंट में? महू कैंट में यहां रहते हैं। उसके बाद में इनकी माता का निधन जो है वो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, सॉरी अठारह सौ पिचानवे में हो जाता है, अठारह सौ पिचानवे ईस्वी में हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं। किस भारतीय ने इंग्लैंड में आयोजित हुई तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, सरोजनी नायडू, डॉक्टर अंबेडकर। बहुत बढ़िया, जय भीम जय भारत, वो तो यहां लिख ही दिया आज, क्लास ही उनके नाम है, जागृति की ज्वाला। बिल्कुल चौदार तालाब, बिल्कुल डीके राठौड़ उसे चौदार तालाब भी कहते थे, एक ही बात है, जो लिख दिया वो सही है। 20 मार्च उन्नीस सौ सत्ताईस को स्टार्ट किया था, बहुत बढ़िया, सही बात है, महाड़ में ही था वह। हाँ और बताओ आप, सब प्रश्न है यहां पर, पूरी जानकारी प्रश्नों के माध्यम से मिल जाएगी। महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, सरोजनी नायडू, डॉक्टर अंबेडकर। तो यहां उत्तर आप बताओगे डॉक्टर अंबेडकर। कब कब हुए थे? 1930, 1931, 1932। जब तीसरे में गए थे तो किस जहाज से गए थे? विक्टोरिया जहाज से, मुंबई से लंदन, मुंबई से लंदन। लंदन के अंदर ही इन्होंने बैरिस्टर की पढ़ाई की थी। मैं सारी पढ़ाई वगैरह सब आपको प्रश्नों के माध्यम से बताऊंगा, क्योंकि एक जगह बताने से अच्छा है कि आप प्रश्न भी देखते रहे और उसका जवाब भी देते रहे। बिल्कुल सभी मंजू जी चौधरी, बाईशा हुकम, उर्मिला जी, रुपेश जी, मीता कुमारी जी, सब बी आर अंबेडकर चार नंबर ऑप्शन बता रहे हैं, ममता बारूपाल, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट प्रश्न, महात्मा गांधी व डॉक्टर अंबेडकर के मध्य पूना पैक्ट समझौता कब हुआ था? <coughs> 1906 में मार्ले मिंटो सुधार। उसके बाद में मुस्लिम लीग जो थी उसकी स्थापना की अपने बात करते हैं, और मुसलमानों को अलग से पृथक निर्वाचन प्रणाली की मांग की गई तो उन्हें भी दिया गया, सिखों को अलग से दिया गया। लेकिन क्या होता है कि जो निम्न वर्ग के लोग थे, दलित जो थे, उनको आरक्षण नहीं दिया गया था। तो अंबेडकर जी ने क्या किया, जो कम्युनल अवार्ड था उसके लिए मांग की। तो महात्मा गांधी जो थे वो यरवदा जेल में थे। किस जेल में थे? यरवदा जेल में। और इस यरवदा जेल में रहते हुए उन्होंने आमरण की घोषणा कर दी। आमरण की घोषणा, यहां 24 सितंबर कर लेना, आमरण की घोषणा। अब इस पूना पैक्ट पर, इस समझौते, समझौते पर हस्ताक्षर किया था, हस्ताक्षर किया मदन मोहन मालवीय ने। महात्मा गांधी के द्वारा हरिजन पत्रिका निकाली गई और यह शब्द संबोधित किया गया जिस पर वर्तमान में रोक है।
वर्तमान पर आप इस शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते। तब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य एक पूना पैक्ट समझौता होता है। इसके ऊपर भी बाबा साहब की एक पूरी किताब आती है, बहुत शानदार किताब है। किसी ने मुझे कहा था लेकिन मैं पढ़ नहीं पाया, आप में से किसी के पास हो तो भेज देना, पढ़ लेंगे। हाँ, रमेश कुमार जी बोल रहे हैं, आपके पैरों में भले ही जूते ना हो लेकिन आपके हाथों में किताबें और कलम जरूर होनी चाहिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था। आपके पैरों में भले ही जूते ना हो लेकिन आपके हाथों में किताबें और कलम जरूर होनी चाहिए। यह समाज और देश तभी बदल सकता है। बिल्कुल दो नंबर आपका सही आंसर है, पूना पैक्ट समझौता। किसके लिए? दलितों के लिए अलग से प्रणाली के लिए किया गया था, निर्वाचन प्रणाली। डॉक्टर अंबेडकर ने किस वर्ष अखिल भारतीय दलित संघ की स्थापना की थी? स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना करने वाले भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अखिल भारतीय दलित संघ की स्थापना की थी, बताइए। 1928, 24, 32 या 27 के अंदर। सब बताओ शाबाश। एक कड़वी चीज को मीठा नहीं बनाया जा सकता। हाँ, 1937 में राजेश कुमार जैन बता दिया मैंने, बता रहा हूं ना, स्वतंत्र लेबर पार्टी। उत्कृष्ट स्टडी अकेडमी दो नंबर बता रहे हैं, दो नंबर। सैनिकों से संबंधित पहली बार बाबा साहब ने पार्टी बनाई थी, बनाई थी सर आपकी। गौरव वर्मा जी कल वाला वीडियो देख लेना। बंदी प्रत्यक्षीकरण परमादेश ये किसने बताया? बढ़िया बताया है। किशोर जी पूछ रहे हैं आप कौन से चौहान हो, मुझे मेरी जाति से क्यों तोलते हो तुम, मैं भी तो एक इंसान हूं। जब मैंने कह दिया कि जाति वर्ण भेदभाव इन सबको अलग छोड़िए ना, आप पढ़ाई कीजिएगा। 1924 में कब की थी? 1924 में डॉक्टर अंबेडकर जब अपने बात करते हैं, पढ़ाई की बात करते हैं, तो एक नाम आता है गायकवाड़। बात है 1913 की। इन्हें भेजा जाता है कहां? Columbia, Columbia university. देखो पढ़ाई बीए बंबई यूनिवर्सिटी से, एमए, पीएचडी, ठीक है। उसके अलावा DSc, doctor of science, MSc, DSC, यानी डॉक्टर ऑफ साइंस और मास्टर ऑफ साइंस, इनके पास कुल कितनी डिग्रियां थी? बत्तीस डिग्रियां थी। किस किस विषय में इन्होंने डिग्रियां हासिल की थी? समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र पर तो बहुत ज्यादा पकड़ थी इनकी, दर्शन शास्त्र, इतिहास, राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान के लिए यहां पर जाते हैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी में। यह कहां पर है? अमेरिका में। तो जो अपने पढ़ते हैं यहां पर, बिल्कुल आप सभी सही बता रहे हैं। तो जो सयाजी गायकवाड़ थे उनके द्वारा पच्चीस रुपए, कितने रुपए? पच्चीस रुपए। क्या रखी जाती है? पच्चीस रुपए। पच्चीस रुपए इनके लिए महीने की पेंशन, यानी महीने की स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप इनको दी जाती है। अब इनको एक व्यक्ति लेकर आया था, कोई बता सकता है क्या? जाति ना पूछो साध की पूछ लीजिए, ज्ञान मौत करो तलवार का, पेड़ को रहने दो बयान। नीले अर्श पर नीली घटा चाहिए। बुमला म्यूजिक जी महावार से क्या लिख रहे हैं? ढाई लाख किताब पढ़ी थी, पंकज खेराड़ी जी बता रहे हैं। पूर्ण मेघवाल जी बिल्कुल आपकी बात सही है, सभी को शुभकामनाएं। अच्छा, राजेश कुमार सेन, सेन हूं, मैंने भी यही बोला था। <laughs> नाइस इंफॉर्मेशन, ठीक है सुनीता जी धन्यवाद। और यहां पर कौन लेकर आया था इनको? एक इनका मित्र था, प्रेस स्कूलर था, पता नहीं कौन सा स्कूलर था, इतना तो पता है मेरे को, स्कूलर तो था। अब ये स्कूलर आगे कौन सा था वो इनको यहां लेकर आता है और उसके बाद जाते हैं। फिर वहां जब जाते हैं अमेरिका में तब एक नवल पारसी इनका दोस्त बनता है, नवल पारसी ये जो है इनका मित्र बनता है और लॉन्ग टाइम तक इनकी फ्रेंडशिप रहती है, लॉन्ग टाइम यानी लाइफ टाइम तक कह सकते हैं अपने। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के आधुनिक मनु किसे कहा जाता है? तो मैंने बता दिया, संविधान का निर्माता, संविधान निर्माता कहो, चाहे आप दलितों का मसीहा कहो या बीसवीं सदी का बोधिसत्व कहो, या अपने पढ़े भारत का मार्टिन लूथर, भारत का अब्राहम लिंकन। अब्राहम लिंकन क्यों? क्योंकि जैसे चुनावों में हारे और उसके बाद जीते, उसके कारण बंबई विधानसभा से चुनाव हारे। कहां से हारे? बंबई विधानसभा से चुनाव हारे। जब सारा विपक्ष इनको हराने में लग गया, लेकिन बंगाल से जीत गए, बंगाल से जीत गए। लोकसभा का चुनाव हारे, लोकसभा का चुनाव हारे, पर राज्यसभा से जीत गए। तभी तो कहा कि संघर्ष, शिक्षित बनो, संघर्ष करो, संगठित रहो, इन्होंने कहा था। और कहा कि जिस कारवां को मैं लेकर यहां तक पहुंचा हूं, आप अगर उसे आगे नहीं ले जा सकते तो उसे किसी भी सूरत में पीछे मत जाने देना। यहां उत्तर इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि यहां ऑप्शन चार नंबर होगा। वीरू जी के ट्रिक धुरीना ऐप पर या आपने तैयारी कर लो ऐप से जो मेरा कोर्स लिया है उसके जो वीडियो आपको दो या तीन दिन बाद में मिलने शुरू हो जाएंगे। अभी उस पर डाले नहीं है क्योंकि वो क्लास एक बार देखेंगे भी कितने आते हैं, उस हिसाब से फिर उसको दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों। गौतम बुद्ध, कबीर, ज्योतिबा फुले, बिल्कुल अंबेडकर जी के तीन आदर्श भी थे ये सभी। इनका उत्तर क्या होगा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर होगा। इनके आदर्श कबीर, बुद्ध, ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट, डॉक्टर अंबेडकर द्वारा 1956 में किस पत्रिका का संपादन किया गया था? बोधिसत्व, भारत रत्न, प्रथम Columbian, head of the year, the greatest Indian, ये सभी इनको पुरस्कार। गोविंद मेहरा बाड़मेर से, जय भीम गुरुजी प्रणाम। मूर्ख लोग आलोचना करेंगे, पढ़े लिखे नहीं। बिल्कुल जो समझता है वो आलोचना कभी नहीं करेगा। बताओ शाबाश। सारनाथ की यात्रा की थी, बिल्कुल की थी, लिख देता हूं मैं। सारनाथ यात्रा की थी, यात्रा की थी। मणि भवन में, मणि भवन में मुंबई में गांधी जी व अंबेडकर की पहली मुलाकात हुई थी 1931 में।
अंबेडकर की पहली मुलाकात कब हुई थी? 1931 ईस्वी में हुई थी। और सारी बातें जागृति की ज्वाला कभी बुझनी नहीं चाहिए। और 1926 में मुंबई विधान परिषद के सदस्य भी बने थे। बाकी पार्वती मंदिर, काला राम मंदिर, चौदार जो तालाब है उसके बारे में सारी बात कर चुका हूं मैं। शिक्षित करो, जागृत करो और संगठित रहो। शिक्षित करो, जागृत करो और संगठित रहो। सदस्य संख्या अभी आप लोगों ने नहीं बताई है, पानी पीऊं इतना जल्दी से जल्दी बस बता दो कितनी सदस्य संख्या हो चुकी है। अभी तक सारे नहीं जुड़े हैं, पढ़ने कौन लाग रहे आज तो, क्या बात होगी। शाबाश शाबाश, जल्दी जल्दी करो, बताओ। प्रबुद्ध भारत। अब हम देखो यहां ये लेखक है बीरबल सिंह जी बरवड़। क्या नाम है लेखक का? बीरबल सिंह जी बरवड़। इनकी एक पुस्तक है घर घर बाबा साहेब। अब ये पुस्तक दशराज्ञ युग लड़ा गया था, बिल्कुल उत्कृष्ट स्टडी, बिल्कुल राम राम सभी को, आप पढ़िएगा। अब इस पुस्तक के बारे में अपने अध्ययन करेंगे तो ये पुस्तक इनके द्वारा ये कोई पीडीएफ मिली थी, मैं पढ़ा रहा हूं यहां। जो कौम अपना इतिहास नहीं जानती वह कौम अपने भविष्य का निर्माण नहीं कर सकती, यह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। संक्षिप्त एवं सार सारगर्भित उनकी जीवनी है। घर घर बाबा साहब का नाम है। भारत रत्न बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को, परिनिर्वाण 6 दिसंबर 1956 को। MA, MSc, DSc, PhD, LLD, D literature, bar at law, ये मतलब कि बैरिस्टर एट लॉ, और ये सारी इनकी उपाधियां थी। बीरबल सिंह बरवड़ ने लिखा है। आगे पढ़ते हैं, यहां पर ये किताब के बारे में है, ये तो आगे चलते हैं। भारत का संविधान। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त करने के लिए उन सबसे व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस विधानसभा में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतात द्वारा इस संविधान को अंगीकृत एवं अधिनियमित और आत्म, आत्मा समर्पित करते हैं। अंबेडकर का जीवन परिचय और जीवन की प्रमुख घटनाएं। डॉक्टर अंबेडकर अगर आपको दिख रहा है तो मैं इसे एक बार चेक कर लेता हूं, ये नहीं दिख रहा है तो जय भीम सर नहीं दिख रहा, तो ऐसे करते हैं फिर इस पूरी किताब को मैं किस पर डाल देता हूं, टेलीग्राम पर डाल देता हूं, आप वहां से पढ़ लेना। ये सारी उनके बारे में जानकारी है। उनके पिता सूबेदार रामजी राव ये कहाँ कहाँ रहे, मैट्रिक परीक्षा उत्तीर्ण की, कब गए महाराष्ट्र में, कब क्या कौन सा दिवस मनाया जाता है, ये पूरी किताब है। इसके ऊपर इनके बारे में भी बताया गया है। देखो इन्होंने लिखा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वंश महाराष्ट्र राज्य की अछूत जातियां हैं, उनमें महार जाति एक प्रमुख जाति थी। प्राचीन काल के प्रभाव में लुप्त हो गया। विभिन्न पुस्तकों लेखकों द्वारा लेखों से प्राप्त सामान्य जानकारी के अनुसार महार जाति के लोग मूल महाराष्ट्र के ही रहने वाले थे। एक समय ऐसा भी था जब वह लोग महाराष्ट्र के शासक भी रहे हैं, यानी वह शासक भी रहे, ऐसा उन्होंने लिखा है। महारों का राष्ट्र था। इतिहासकारों का मानना है कि महार जाति के नाम पर महाराष्ट्र या महाराष्ट्र नाम पड़ा। अंबेडकर ने अपनी पुस्तक अछूत कौन और कैसे में लिखा है, महार जाति प्राचीन काल में नाग जाति की वंशज है। महार जाति के लोग मजबूत कद काठी, बहादुर व शूरवीर योद्धा थे और महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले की खेड़ तहसील में दापोली के पास आंबावड़े में, कहां पर? आंबावड़े में एक छोटा सा गांव है और चारों ओर पहाड़ियां फैली हुई है, वहां रहते थे। आंबे बड़े अंबावड़े है वहां पर, आंबावड़े। ये पूरी बातें हैं। तो आपको कैसी लगी आज की क्लास? प्रवीण जी, महिपाल कटोरिया जी, बिल्कुल ये पूरी किताब, अब मैं कोई फायदा तो है कोई साहब तो दिख रहे हो नहीं तो आप पढ़ांगा, लेकिन जो बात आप लोगों को मैंने कही है वह आप ध्यान रखना। दोबारा सारी बातें बोल देता हूं। शिक्षा शेरनी का वह दूध है जो जितना पिएगा वह उतना ही दहाड़ेगा। आप जीवन में शिक्षा के लिए, महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, जैसा उन्होंने कहा कि आपके घर में कोई शराब पीता है तो आप अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएं। शिक्षा के लिए कार्य कीजिएगा क्योंकि वह समाज को बदल सकता है। एक अच्छा विद्यार्थी ही एक अच्छा शिक्षक होता है। जीवन में यह बात भी हमेशा याद रखना, एक अच्छा विद्यार्थी, सफल विद्यार्थी ही एक अच्छा शिक्षक होता है, यह भी आपको याद रखना है।
सारी बातें मैं यहां पर कर चुका हूं और आप सबको आज 130वीं जयंती की एक बार पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। कल फिर मिलते हैं 9 बजे। सारी जानकारी आप।